चलिए स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास टेंथ मैथ्स का चैप्टर रियल नंबर्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन है ये सीबीएसई बोर्ड एग्जामिनेशन 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो ऐसा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और मोस्टली ये क्वेश्चन आता ही रहता है। तो ऐसे क्वेश्चन का प्रैक्टिस तो आपको 100% होना ही होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब हम क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझ लेते हैं। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है two positive integers a and b can be written as a जो है वो है x cube into y square and b जो है वो है x into y cube. And यहाँ पर जो ये x एंड y है ना, यहाँ पर जो ये x एंड y है ये प्राइम नंबर्स हैं, इस बात को आपने याद रखना है। तो यहाँ पर हमारे पास में a का प्राइम फैक्टराइजेशन है x cube into y square and यहाँ पर हमारे पास में b का प्राइम फैक्टराइजेशन है x into y cube. And हमने इन दोनों नंबर्स का a एंड b का HCF भी निकालना है एंड हमने LCM भी निकालना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम इन दोनों नंबर्स को यहाँ पर नीचे नोट डाउन कर लेते हैं। हमारा पहला नंबर है a equals to x cube into y square and हमारा जो दूसरा नंबर है वो है b equals to x into y cube. चलिए अब हम सबसे पहले इन दोनों नंबर्स का ना HCF निकालते हैं। तो लिखते हैं HCF of a and b। अब देखिए स्टूडेंट्स, आपने अच्छी तरीके से याद रखना है, जब हमारे पास में दो, तीन, चार कितने भी नंबर्स हो और हमें उनका प्राइम फैक्टराइजेशन गिवन हो, तो हमने क्या करना होता है, जब हमने HCF निकालना होता है तो हम सभी नंबर्स के जितने भी कॉमन प्राइम फैक्टर्स होते हैं उन्हें हम उनके लीस्ट पावर के साथ में HCF में लेते हैं। तो आपने अच्छी तरीके से याद रखना है कि जब हमारे पास में कितने भी नंबर्स हैं उनके हमारे पास में अगर प्राइम फैक्टराइजेशन है तो हम जब HCF निकालते हैं तो हम HCF में उन सभी नंबर्स के जितने भी कॉमन प्राइम फैक्टर्स होते हैं उनको उनके लीस्ट पावर के साथ में, उनको उनके सबसे कम पावर के साथ में HCF में लेते हैं, ठीक है। तो चलिए इस बात को याद रखते हुए हम ए एंड बी का HCF निकालते हैं, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट्स, ए के प्राइम फैक्टराइजेशन में हमें x दिखाई दे रहा है, b के प्राइम फैक्टराइजेशन में भी हमें x दिखाई दे रहा है, है ना। ए एंड बी दोनों के प्राइम फैक्टराइजेशन में हमें x दिखाई दे रहा है, यानी कि x जो है वो कॉमन प्राइम फैक्टर है ए एंड बी दोनों का। अब हम जो ये कॉमन प्राइम फैक्टर है इसको इसके लीस्ट पावर के साथ में यहां पर HCF में लेंगे। अब देखिए यहां पर x पर थ्री पावर लगा है, यहां पर x पर कोई भी पावर नहीं, तो यहां पर वन पावर तो हो गई होगा, यानी कि इन दोनों में से x की पावर वन ये जो है ये लीस्ट पावर वाला कॉमन प्राइम फैक्टर है, तो हम इसको HCF में लेंगे। ये छोटा पावर वाला कॉमन प्राइम फैक्टर है तो इसको हम HCF में लेंगे, तो HCF में आएगा x की पावर वन।
अब देखिए ए के प्राइम फैक्टराइजेशन में हमें y दिखाई दे रहा है, b के प्राइम फैक्टराइजेशन में भी हमें y दिखाई दे रहा है, यानी कि y जो है, y भी जो है वो कॉमन प्राइम फैक्टर है a and b का। Y भी a and b का कॉमन प्राइम फैक्टर है, ठीक है। अगर कॉमन प्राइम फैक्टर होगा तो हम उसको लीस्ट पावर के साथ में HCF में लेंगे, हम उसे छोटी पावर के साथ में HCF में लेंगे। तो देखिए यहां पर है y का पावर टू, यहां पर है y की पावर थ्री, तो इन दोनों में से छोटा कौन सा है, y की पावर टू वाला छोटा है, तो y की पावर टू जो है वो HCF में आएगा, ठीक है। तो हमारे पास में HCF आ गया, x की पावर वन होता है x, y की पावर टू तो y स्क्वायर है ही है, तो हमारा HCF आ गया a and b का एक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। चलिए अब हम a and b का LCM निकालते हैं। अब हम निकालेंगे LCM of a and b, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट्स, आपने अच्छी तरीके से याद रखना है, जब भी हम दो या दो से ज्यादा नंबर्स का LCM निकालते हैं तो हम उनके प्राइम फैक्टराइजेशन में जितने भी प्राइम फैक्टर्स होते हैं उन प्राइम फैक्टर्स को हम उनके हाईएस्ट पावर के साथ में LCM में लेते हैं, ठीक है। तो यहां पर भी हम यही करेंगे। हाँ, तो देखिए ए के प्राइम फैक्टराइजेशन में x है, b के प्राइम फैक्टराइजेशन में भी x है। हमने देखना है कि इन दोनों x में से कौन सा हाईएस्ट पावर वाला यहां पर प्राइम फैक्टर है। तो हमने देखा कि x क्यूब जो है ये हाईएस्ट पावर वाला x यहां पर है, तो हम LCM में x क्यूब को लेंगे। तो हम LCM में ना जो प्राइम फैक्टर्स होते हैं उन्हें उनके हाईएस्ट पावर के साथ में लेते हैं, इसलिए हमने x cube and x one में से x क्यूब को यहां पर लिया, ठीक है। अब देखिए a के प्राइम फैक्टराइजेशन में भी y है, b के प्राइम फैक्टराइजेशन में भी y है, दोनों नंबर्स के प्राइम फैक्टराइजेशन में y है, तो इनमें से जो बड़ी पावर वाला y होगा उसको हम LCM में लेंगे, क्योंकि हमें LCM में हाईएस्ट पावर वाला प्राइम फैक्टर लेना होता है। तो हमने देखा कि यहाँ पर y स्क्वायर है, यहाँ पर y क्यूब है, तो y क्यूब जो है ये हाईएस्ट पावर वाला प्राइम फैक्टर यहाँ पर है, तो हम y क्यूब को यहाँ पर लेंगे, ठीक है। तो LCM हमारे पास में a and b का आ गया x क्यूब y क्यूब, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमने a एंड b का यहाँ पर HCF भी निकाल दिया एंड LCM भी निकाल लिया, तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर।